सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को Asan Zindagi और इस बेल आइकन को प्रेस करें इसी तरह के और वीडियोस प्राप्त करने के लिए।
नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के कहने से एक वीडियो बना रही हूँ जो कि चूड़ी से संबंधित है। इसके पहले मैं कई वीडियो चूड़ी के संबंधित डाल चुकी हूँ, उसको आप देख चुके हैं। और जो पुराने यूजर हैं वो भी और जो नए यूजर हैं उनके लिए भी नया होगा, लेकिन जो पुराने यूजर हमारी बहनें हैं, कई बार उनका एक कमेंट आया है कि जैसे पुराने ज़माने में चूड़ी पहनने का नियम होता है, वो नियम आप सबको बताओ। <laughs> तो मैं उनसे बोलती हूँ कि मैं साधारण सा नियम बताती हूँ तो, तो उसको कोई फॉलो करता नहीं, बोलते हैं पचास साल पीछे ले गए। तो वो सब जो हमारी दादी नानी करती थी वो आजकल कोई नहीं निभाएगा, लेकिन आप लोग क्योंकि कह रहे हो, चलो हमारे वीडियो को कहानी जैसे ही देख लो कि पुराने ज़माने में होता क्या था, कैसे करते थे, मानो या ना मानो वो अलग बात है। तो इसी विषय पे वीडियो बनाऊंगी। जो हमारे नए यूजर हैं जो कि पुराने वीडियो को नहीं सर्च करते, नए को भी देखते हैं, तो उनको भी कुछ फ़ायदा होगा इससे, पुरानी जानकारियाँ उनको होंगी। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि चूड़ी पहनने के लिए क्या-क्या नहीं करना चाहिए। तो पिछले वीडियो में बताई हूँ। तो सबसे पहले चूड़ी कभी भी, जैसे कि आजकल का नियम है कि कभी भी साड़ियों पर साड़ियों के कलर का चूड़ी पहन लिए, उतार दिए, रख दिए, तो पहले ऐसा नहीं था। जो हमारी दादी नानी काकी लोग करती थी वो ऐसा नहीं करती थी। तो मैं आपको इसको बाद में बताऊंगी, पहले बता रही हूँ कि क्या-क्या नहीं करना चाहिए। अब बात यह है कि जिनको मानना है वो मानेंगे, कितना भी आधुनिक ज़माना आ जाए। और जो घर में मानता है वो अपने बेटियों को भी बताता है, बहनों को भी बताता है, उनकी बहन बेटियां भी मानती हैं। और जिनको नहीं मानना है तो उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो सबसे पहले चूड़ी, जो नई चूड़ी होती है, मैं उसके लिए बता रही हूँ, कोई किसी नए चीज़ के लिए कोई चीज़ बताया जाता है। तो जैसे सूतक, पातक या पीरियड का समय या गदबेला का समय है, तो इन सब समय में, या जैसे कि पितर है, तो इन सब समय में नई चूड़ियाँ नहीं पहनी जाती। सूतक पातक यानी कि घर में अगर बच्चा पैदा हुआ है, किसी की मृत्यु हुई है, महिला पीरियड में है, या गदबेला, गदबेला यानी कि सूर्य डूबने के बाद जैसे तुरंत कहीं जाना है तो नई चूड़ियाँ नहीं पहनते हैं। और पुरानी भी चूड़ियाँ जैसे कि गदबेला के समय पहनी और उतारी नहीं जाती। बाकी जैसे सूतक है, पातक है, पीरियड है, उन दौरान आपको कहीं जाना है और आपके हाथ में चूड़ियाँ नहीं हैं, तो जैसे पहन के उतारी हुई चूड़ियाँ हैं एक दो बार उसको आप पहन सकते हो। नई चूड़ियाँ बिल्कुल कोरी नई चूड़ियाँ नहीं पहननी चाहिए। उसी प्रकार से जैसे आप अब मैं पहले का बता रही हूँ कि पहले क्या होता था, जैसे कि कोई भी जैसे चूड़ियाँ पहन रहा है, जैसे दुल्हन है, बहन है, कोई भी, तो कोई अगर अपने से बड़ा है उनको भी चूड़ी अगर पहनना है तो पहले उनको बोलते थे कि माँ जी या दादी जी, चाची जी, पहले आप पहन लो फिर हम पहन लेंगे। एक आदर दर्शाता है इस बात को। तो पहले वो पहन लेती थी और फिर दुल्हनें पहनती थी या बहन बेटियां पहनती थी। हम अपने बचपन से ही देख रहे हैं, हमारी दादी लोग जब चूड़ियाँ पहनती थी तो जो चूड़ियाँ पहनाता है, यानी कि गाँव में आज भी मनिहारिन आती हैं, चूड़ी डलिया में लेकर सिर में रख के आती हैं, बोलती है, मतलब उनका घर सब बंधा रहता है कि उनको कहाँ कहाँ जाना है चूड़ियाँ पहनाने, तो आती हैं और चूड़ियाँ पहना के जाती हैं। तो चूड़ियाँ पहना देती थी तो पहले दादी लोग हमारा उसे तो हमेशा ही सिर पर पल्ला रखे रहती थी, लेकिन विशेषकर चूड़ियाँ पहनते समय विशेषकर एकदम से बाल को ढक लेती थी पल्लू से और फिर चूड़ियाँ पहनती थी। और चूड़ी पहनने के बाद उनको मतलब जो चूड़ी पहनाता था या तो उनको प्रणाम करती थी, या जैसे कि घर की कोई बड़ी सयानी है और जानकार है तो उनको पाँव छू के प्रणाम करती थी, और नहीं ऐसे कोई छोटी है कुछ भी है तो उनको प्रणाम कर लेती थी। और जो टूटी हुई चूड़ियाँ हैं वो तीन बार चूम के अपना डस्टबिन में डाल देती थी। तो उसी प्रकार से जैसे कि जब हम चूड़ियाँ पहनते हैं, मान लो जैसे हम कोई पूरी चूड़ियों को उतार दिए, नई चूड़ियाँ पहनते हैं, तो हमारी दादी लोग या जो चूड़ियाँ पहनाते हैं उनको ये पता है कि हाथ की पूरी चूड़ियाँ एक साथ निकाल के नई चूड़ियाँ नहीं पहनना चाहिए, एक चूड़ी पीछे से छोड़ देना चाहिए, फिर हाथ में चूड़ी पहनना चाहिए, या धागा ही बांध लें, लेकिन पूरी तरह से हाथ को खाली करके चूड़ियाँ नहीं पहनी जाती। बाद वाली चूड़ियाँ होती हैं उसको फिर तोड़ देते हैं, कहा कि शीशा की रहती है, लेकिन पूरे हाथ खाली करके चूड़ियाँ नहीं। जब नई चूड़ी से हाथ भर जाता है तो पुरानी एक चूड़ी निकाल देते हैं। जब भी जैसे कि किसी की घर में जैसे शादी पड़ी, बेटे की बेटी की शादी पड़ी, तो जो बहन बेटियाँ आती थी तो वो उनको भी घर वाले चूड़ियाँ पहनाते थे हाथ भर भर के, कि जिनको जिनको चूड़ियाँ जैसे मनिहारी आती थी तो सभी को, जैसे बहू है बेटी है सबको, जिनके यहाँ शादी है वो सभी को चूड़ियाँ पहनाते थे अपने से पैसा देकर। ऐसी भी विधि है जैसे कि आजकल जैसे मेहंदी सबको लगवा देते हैं या कुछ भी श्रृंगार का चीज़ देते हैं तो ऐसे चूड़ियाँ पहनाते थे, और आज भी गाँव में पहनाते हैं। तमाम मैं देखती रहती हूँ कि चूड़ी पहने, फिर उनको लगा कि नहीं चूड़ी अच्छी नहीं है तो उसको निकाल दिए, फिर पहने। तो हमारी जो दादी लोग रहती थी ऐसा नहीं करती थी, चूड़ियाँ पहनने के बाद तुरंत उतारनी नहीं चाहिए। उसी प्रकार से जब भी आप चूड़ी पहने तो देख लें कि हाँ इसको पहनना है, पहन के इसको रखना है। और चूड़ियाँ पहन के तुरंत स्नान नहीं करना चाहिए, यानी नहाना नहीं चाहिए, यहाँ तक कि हाथ भी तुरंत नहीं धोना चाहिए। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि सिंदूर, चूड़ी और बिछुआ ये तीन सुहाग के महत्वपूर्ण चिन्ह हैं, तो इनके साथ बहुत शुभता से पहने और बहुत शुभता से उतारे और बहुत संभाल के रखना चाहिए इन तीनों चीज़ों को। बाकी सभी सुहाग की चीज़ों को समय से अच्छे से पहनना चाहिए। तो मैं पिछले वीडियो में बताई हूँ कि जब हम चूड़ियाँ पहनते हैं, जो पहनाने वाले हैं खुद ब खुद ही एक हाथ में एक दो चूड़ी ज़्यादा और एक हाथ में एक दो चूड़ी कम पहनाते हैं, ऐसा नियम है। तो हमारे तमाम यूजर जो माताएं बहनें बेटियां हैं वो पूछती हैं कि ऐसा क्यों, क्यों हम बराबर नहीं पहन सकते चूड़ियाँ। तो मैं बोली भाई जो नियम है उसको हम बताएं, आप बराबर पहनना चाहती हैं तो पहने। फिर बोलती हैं कि हम दाहिने हाथ में ही क्यों ज़्यादा पहने, बाएं हाथ में क्यों ज़्यादा न पहने, और दोनों हाथ में बराबर क्यों न पहने, और हम हाथ भर के चूड़ियाँ क्यों पहने, हम एक दो ठो क्यों नहीं पहने। तो इन सब का हम उत्तर देते रहते हैं उनको कि दाहिने हाथ में एक दो चूड़ियाँ ज़्यादा इसलिए बोलते हैं कि हमारा दाहिना हाथ ही ज़्यादा चलता है, यानी उसी से हम ज़्यादा कुछ कार्य करते हैं। तो कार्य करते समय कभी-कभी इधर उधर लग गया तो चूड़ियाँ टूट जाती हैं, तो दाहिने हाथ में ही ज़्यादा चूड़ियाँ टूटती हैं, तो एक दो चूड़ियाँ ज़्यादा पहननी चाहिए। इसी वजह से दाहिना हाथ हमारा ज़्यादा चलता है। आप देखोगे कि दाहिने हाथ की जो चूड़ियाँ होती हैं वो जल्दी से टूट जाती हैं काम करने की वजह से, बाएं हाथ की बनी रहती हैं। इन्हीं सब कारणों से बताया जाता है कि एक दो चूड़ी ज़्यादा रहे, दाहिने में ज़्यादा रहे, बाएं में कम रहे। तो तमाम हमारी बहनों का, बेटियों का, माताओं का प्रश्न है कि उनके हाथों में चूड़ियाँ नहीं रुकती, यानी कि टूट जाती हैं, उनको बहुत ख़राब लगता है दो चार दिन में। तो मैं उनको बताती हूँ कि आप बड़ी चूड़ियाँ पहनती हैं और कच्ची चूड़ियाँ पहनती हैं, इसीलिए चूड़ियाँ टूट जाती हैं। तो जैसे कि जो काम काजी हैं, जैसे कि हम कपड़ा धो रहे हैं, कुछ भी इधर उधर का काम कर रहे हैं, तो चूड़ियों में थोड़ा सा ठक्कर लगा तो चिटक के निकल जाती हैं। तो आप पक्की चूड़ियाँ पहने और मनिहारिन से आप, जैसे कि आप खुद चूड़ी जब पहनते हो तो आपका हाथ खुद अपने हाथ से नहीं दबता है। जब अगर कोई आपको चूड़ी दूसरा कोई पहनाता है, हाथ को दबा के कुछ क्रीम वगैरह लगा के, तो दबा के और छोटी चूड़ियाँ चढ़ा देता है। पक्की चूड़ी आप बोलोगे, मैं उन माताओं बहनों बेटियों के लिए बता रही हूँ जिनके हाथ की चूड़ियाँ ज़्यादा टूटती हैं। जैसे कि बाज़ार में, मार्केट में, अब शहरों में तो नहीं बता सकती, लेकिन हमारे जहाँ हम रह रहे हैं यहाँ भी चूड़ियाँ हाथ दबा के क्रीम वगैरह लगा के छोटी छोटी चढ़ा जाए। आप देखो तो ये हमारी भी चूड़ियाँ छोटी छोटी सी हैं। तो चूड़ियाँ जो पक्की रहती हैं और छोटी चूड़ियाँ आप पहनोगे तो वो नहीं टूटती, यानी कि छः महीने आठ महीने ऐसे चलती रहती हैं, नहीं टूटती हैं। कभी कभार तो जैसे शादी ब्याह पड़ा तो उनको पूरा निकलवा के फिर नया चूड़ियाँ पहनती हैं, यानी चूड़ियाँ टूटती ही नहीं हैं। और जब आप कच्ची और बड़ी बड़ी चूड़ियाँ पहनोगे तो अपने आप वो चिटक के निकल जाती हैं। तो उन माताओं बहनों को पक्की चूड़ी पहननी चाहिए और मनिहारिन से पहननी चाहिए। ऐसे जहाँ चूड़ी बिकती है आप वहाँ जाओगे तो वहाँ ही पहना देंगी, महिलाएं पहना देती हैं। तो अब से आप ऐसा ही करना, आपके हाथ में भी चूड़ियाँ ज़्यादा दिनों तक चलेंगी। तमाम बेटियाँ बहनें माताएं पूछती हैं कि माहवारी के बाद, उनसे कोई बताया होगा, माहवारी के बाद जो हम चूड़ी पहनने रहते हैं उसको बदल के क्या दूसरी चूड़ी पहननी चाहिए?
मैं उनको बोलती हूँ कि जी नहीं, ऐसा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि जब हम स्नान करते हैं, जो भी हम चीज़ें पहने रहते हैं, आभूषण जैसे कील, बाली, मंगलसूत्र, चूड़ियाँ, अंगूठी, पायल, बिछुआ या जो भी हम पहने रहते हैं, वो सब स्नान के साथ शुद्धिकरण हो जाता है, यानी धुल जाता है। तो इन समय में यानी माहवारी के समय में पुरानी चूड़ियाँ बदल के नई नहीं पहननी चाहिए। तो उसी तरह से मैं आपको बता रही हूँ कि सूतक Patak में चूड़ियाँ कब बदली जाती हैं। तो जैसे कि घर में कोई किसी की मृत्यु हुई रहती है तो दसवें दिन शुद्धिकरण होता है। उसी दिन महिलाएं अपनी पुरानी चूड़ियों को उतार के और नई चूड़ियां पहन सकती हैं। क्यों? कि गौरी माँ को उसी दिन श्रृंगार और सुहाग का चीज़ अर्पण कर दिया जाता है। उसी दिन से महिलाएं जो श्रृंगार करती हैं, श्रृंगार करना शुरू कर देती हैं। दस दिन तक यानी बिना स्नान किए श्रृंगार नहीं करती हैं, तो दसवें दिन। और जिनके यहाँ बच्चा पैदा हुआ रहता है उनके यहाँ दसवें दिन या बारहवें दिन जब निकासन होता है, बरही होता है, यानी बारहवें दिन का मनाते हैं, तो बच्चे को और माँ को अच्छी तरह से शुद्धिकरण कराते हैं, स्नान कराते हैं। तो नाखून वगैरह काट के और चूड़ी जो रहती है पुरानी उसको बदल देते हैं और नई चूड़ी पहना देते हैं। तो उसी प्रकार से मैं आपको बता रही हूँ कि कब कब चूड़ियों को बदला जाता है। जैसे इन सब समयों में फिर बाद में जो मिट्टी का बर्तन वगैरह रहता है वो भी बाहर कर देते हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ चूड़ी पहनने का नियम कि कब कब क्या क्या होता है। उसी प्रकार से जैसे हम कभी कभार बाज़ार में, मेला में या घर में या चूड़ियाँ पहनाने आती हैं चूड़ियाँ, तो जैसे हम पहन रहे हैं, घर में कोई पहन रहा है, तो हमारी दादी लोग क्या करती थी, जैसे कोई गरीब लड़की है, गरीब महिला है, वो बैठी है, देख रही है, उसके हाथ में चूड़ियाँ नहीं है, वो भी पहनना चाहती हैं, तो उनको भी पूछ लिया जाता है या उनको बोल दिया जाता है कि तुम भी चूड़ी पहनोगी क्या, पहन लो। पहले पूछ लेते हैं और फिर बोलते हैं कि आप पहन लो, तो उनको भी पहना देते हैं। तो ये सब चीज़ें बहुत शुभ हैं, यानी कि हम इन सब चीज़ों को जितना ही दान करते हैं उतना ही हमारे लिए वृद्धि होता है, सुखद होता है। तो इसके पहले मैं वीडियो दी हूँ कि क्या-क्या चीज़ें शेयर नहीं करनी चाहिए। तो तमाम बेटियाँ, बहनें, माताएं प्रश्न करी हैं कि आप तो देने से मना करी हो, तो मैं उनसे बोली हूँ कि आप अपने हाथों की चूड़ियाँ उतार के मत दो, अपने माथ की बिंदी निकाल के मत दो, अपना जो यूज करते हो उन चीज़ों को दूसरे को मत दो। लेकिन आप जब पूजा करते हो, पाठ करते हो या यूं ही नई चीज़ें खरीद के मतलब अपने घर वालों को भी दे सकते हो और जितना चाहो दान कर सकते हो। तमाम हमारे यूजर प्रश्न करते हैं कि उनके घर में उनकी सासू माँ या जिठानी या ननद उनका ही सिंदूर लगा लेती हैं, उनका चूड़ी पहन लेती हैं, यानी जैसे कि उतार के चूड़ी रखे रहते हैं तो उसको पहन लेती हैं, उनकी लिपस्टिक के यूज करती हैं। तो मैं बोलती हूँ कि आप ऐसा करें कि आप अपने इन जो यूज करने वाली चीज़ें हैं आप अपना अलग से रखें, और सासू माँ के लिए, जिठानी के लिए, ननद के लिए अलग से दे दें, अलग अलग। इन सब चीज़ों को वैसे भी अलग अलग ही लगाना चाहिए, एक दूसरे का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो मैं आपको बता रही हूँ, इसमें कुछ श्रृंगार का भी टिप्स दे रही हूँ कि जो हमारी बहनें प्रश्न करें कि आप मना करती हो, तो अपनी यूज की चीज़ें मना करती हूँ, ना कि दान देने के लिए। अलग से आप खरीद के और पूजा पाठ में दान कर सकते हो। मैं आपको बताई हूँ चूड़ी के बारे में। तो ऐसे ही वीडियो और हम कई, मतलब जो हमारी माताएं कई बार बोलती हैं कि आप पुराने लोग जो चूड़ी पहनते थे उन पर वीडियो बनाओ कि वो चूड़ी पहनने के बाद क्या करते थे, क्यों पाँव छूते थे, क्यों कभी-कभी धरती माँ को भी प्रणाम करते थे। तो उन्हीं के कहने से वीडियो बनाई हूँ। लेकिन तमाम जो आधुनिक महिलाएं हैं, आधुनिक महिलाएं भी सब करती हैं, लेकिन कोई कोई बोलते हैं कि ये सब जीर्ण छीर्ण बातें हैं, इनको मानने से कोई लाभ नहीं है, आदमी इतना आपाधापी में अपना देखे कि ये सब चीज़ों को करे। तो हर कुछ आदमी कर सकता है। नियम कानून जो भी बने हुए हैं, नियम ये सब मानव के द्वारा ही बनाए गए हैं, मानव के लिए बनाए गए हैं। आप जितना कर सकें उतना करें, या इसको वीडियो को मनोरंजन के तौर पर भी देख सकते हैं कि पहले क्या-क्या होता था। पहले बहुत कुछ होता था और धीरे-धीरे हर चीज़ को बदलाव आना चाहिए, बदलाव करना चाहिए। तो आपके कहने से हमने वीडियो बनाया और आगे भी इसी तरह के वीडियो हम आपको देंगे। हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें। देखते रहना Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।